Hey guys, welcome to the sixth lecture of the chapter Anatomy of Flowering Plants. I am Harishu Kumar और इस लेक्चर में हम पढ़ेंगे histogen theory के बारे में। तो चलो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। ओके, तो histogen theory पढ़ने से पहले एक छोटी सी कहानी है, इस कहानी को अच्छे से सुनो, ठीक है। देखो, ये एक प्लांट है। प्लांट में हमें पता है जो शूट पे शूट पे शूट के एपेक्स पे यानी कि शूट के टिप पे प्रेजेंट होता है शूट apical meristem, और इसी तरीके से root के टिप पे यानी कि root एपेक्स पे प्रेजेंट होता है root apical meristem. अब composition and organisation of apical meristem in different plants, ये क्या है देखो कि किस तरीके से ये जो apical meristem है ये शूट एपेक्स या root एपेक्स पे किस तरीके से अरेंज्ड है, ऑर्गेनाइज्ड है, कॉम्पोजिशन क्या है। इस चीज को जानने के लिए हम बहुत सारी थ्योरीज पढ़ते हैं। जैसे एक थ्योरी है histogen theory. ये हमें क्या बताता है कि किस तरीके से ये जो apical meristem है किस तरीके से ऑर्गेनाइज्ड है डिफरेंट डिफरेंट प्लांट्स में, ठीक है। तो देखो, initially scientist didn't know about the composition of apical meristem. शुरुआत में साइंटिस्ट को पता नहीं था कि apical मेरिस्टेम किस तरीके से ऑर्गेनाइज्ड है, कॉम्पोजिशन क्या है इनका, ठीक है। यूनिसेलुलर है ये apical मेरिस्टेम, एक सेल का बना है या फिर बहुत सारे सेल है, ठीक है, मल्टी सेलुलर है, या ये जो apical मेरिस्टेम है ये सिंगल लेयर में अरेंज्ड है, डबल लेयर में अरेंज्ड है या मल्टीपल लेयर में अरेंज्ड है, ठीक है। तो साइंटिस्ट को ये पता नहीं था। Scientist didn't know whether the apical meristem was unicellular और मल्टी सेलुलर, ठीक है। इनिशियली साइंटिस्ट को पता नहीं था ये बात, उन्हें ये नहीं पता था, they didn't know whether the apical meristem was arranged in single layer, double layer और मल्टी लेयर मैनर, ठीक है। तो ये सब चीजें साइंटिस्ट को शुरुआत में पता नहीं थी। जब वो प्लांट एनाटॉमी में नया नया आए थे, साइंटिस्ट ने रिसर्च करना शुरू किया होगा ना, जानना शुरू किया होगा कि यार ये apical मेरिस्टेम किस तरीके से ऑर्गेनाइज्ड है डिफरेंट प्लांट्स में, तो उन्हें इन सब चीज़ों का आइडिया नहीं था, ठीक है। तो क्या हुआ, so as scientist started learning about the composition of apical meristem, new theories one after another were proposed, ठीक है। तो तरह तरह के साइंटिस्ट आए, उन्होंने एक से एक थ्योरी दिया कि देखो इस तरीके से apical मेरिस्टेम जो है ये शूट एपेक्स या root एपेक्स पे इस तरीके से अरेंज्ड है, ठीक है। तो बहुत सारे साइंटिस्ट आए और उन्होंने अपना थ्योरी देना शुरू किया। सबसे पहला जो थ्योरी था वो था एपिकल सेल थ्योरी, जो कि प्रपोज किया था किसने, कार्ल नेगेली ने एंड हॉफमिस्टर ने। ये दोनों साथ में मिलके एपिकल सेल थ्योरी दिया था, जो कि सबसे पहला cell theory, apical cell theory है, ठीक है, सबसे पहला थ्योरी है। इन्होंने क्या कहा, they stated that apical meristem is composed of single cell. इन्होंने क्या कहा कि apical मेरिस्टेम जो है ये सिंगल सेल का कंपोज्ड है।
देखो ये सही थे और गलत भी। सही थे क्यों? हमें पता है, देखो जो टेरिडोफाइट्स है, ब्रायोफाइट्स है, इनमें जो apical मेरिस्टेम होता है वो सिंगल सेल का होता है। लेकिन जो और एडवांस प्लांट है जैसे जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, इनमें जो apical मेरिस्टेम होता है वो बहुत सारे सेल्स का कंपोज्ड होता है, ठीक है। तो एपिकल सेल थ्योरी जो था वो इसका एक लिमिटेशन था। से, सेल थ्योरी, ये एपिकल सेल थ्योरी जो था कार्ल नेगेली और हॉफमिस्टर एक तरीके से एक हद तक सही थे, जो इन्होंने कहा था कि they stated that apical meristem is composed of single cell. ये ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स के लिए तो, तो ठीक है, लेकिन और भी एडवांस प्लांट अगर तुम देखोगे, एडवांस प्लांट जैसे जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, उसमें कैसा है ये apical मेरिस्टेम, किससे बना है? Composed of multi cells, multi cellular होता है, ओके। तो ये एपिकल सेल थ्योरी गलत था। इसके बाद भी बहुत सारे थ्योरीज आए, जैसे histogen theory आया, ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी आया, साइटोहिस्टोलॉजिकल जोनेशन थ्योरी आया। ये तीन थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट है, इन तीन थ्योरी को हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। Histogen theory जो था वो most valid theory for root apex organisation, यानी कि root apical meristem, root apex पे किस तरीके से apical मेरिस्टेम ऑर्गेनाइज्ड है, इसके लिए histogen theory बहुत अच्छा थ्योरी माना जाता है, मोस्ट वैलिड थ्योरी। वैसे ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी जो है ये मोस्ट वैलिड थ्योरी है फॉर शूट एपेक्स ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, शूट एपेक्स के लिए। और साइटोहिस्टोलॉजिकल जोनेशन थ्योरी है another important theory for shoot apex organisation, ठीक है, शूट एपेक्स ऑर्गेनाइजेशन के लिए एक और इंपॉर्टेंट थ्योरी है। तो ये तीन थ्योरी है जिसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। अब तुम समझ गए ना कि histogen theory हम क्यों पढ़ रहे हैं। हम जानने के लिए पढ़ रहे हैं कि किस तरीके से ये जो apical मेरिस्टेम है ऑर्गेनाइज्ड है, ठीक है। जैसे apical cell theory Carl Nageli Hofmeister ने दिया था, वैसे histogen theory भी किसी ने दिया था, ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी भी किसी ने दिया था, साइटोहिस्टोलॉजिकल जोनेशन थ्योरी भी किसी ने दिया होगा, दिया होगा क्या, दिया ही था। तो ये तीन थ्योरी बहुत इंपॉर्टेंट थ्योरी है, ये तीन थ्योरी को हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले histogen theory, ठीक है, और ये लेक्चर का नाम भी है histogen theory, ठीक है। तो चलो histogen theory पढ़ते हैं। तो moving on to the next slide, चलो तो अब पढ़ते हैं histogen theory के बारे में, ठीक है। देखो histogen theory जो था ये प्रपोज किया था किसने, Hanstein ने 1870 में for root and shoot apex, ठीक है। रूट एंड शूट एपेक्स दोनों के लिए ही Hanstein ने histogen theory दिया था 1870 में, लेकिन ये मोस्ट वैलिड थ्योरी होता है फॉर रूट एपेक्स ऑर्गेनाइजेशन। देखो दिया था Hanstein ने रूट और शूट दोनों के लिए, लेकिन ये ज्यादा वैलिड किसके लिए था, रूट के लिए। जब अच्छे से स्टडी किया गया तो पता चला कि जो Hanstein ने जो histogen theory दिया है रूट एंड शूट दोनों के लिए दिया था, लेकिन ये ज्यादातर वैलिड है, ज्यादा वैलिड थ्योरी है रूट एपेक्स के लिए, ठीक है। कैसे ज्यादा वैलिड है ये भी मैं आगे बताऊंगा, बस अभी जान लो। Most valid theory for root apex organisation is histogen theory proposed by Hanstein in 1870, चलो, according to this theory apical meristems are distinguished into three histogen. तीन histogen में apical मेरिस्टेम को क्या किया गया है, डिस्टिंग्विश किया गया है अकॉर्डिंग टू histogen theory. क्या है वो तीन histogen? वो है, पहला है dermatogen, दूसरा है पेरिब्लेम, तीसरा है प्लीरोम। ठीक है, ये तीन histogen है। Dermatogen जो है ये आउटर मोस्ट histogen है, पेरिब्लेम जो है ये जस्ट बिलो द dermatogen, ठीक है, बिलो dermatogen के नीचे। ओके, मिडिल में क्या है, पेरिब्लेम है जस्ट बिलो द dermatogen, और प्लीरोम जो है ये इनर मोस्ट histogen है। अभी histogen क्या है? Histogen theory के अकॉर्डिंग Hanstein ने apical मेरिस्टेम को तीन histogen में डिवाइड कर दिया, dermatogen, पेरिब्लेम, प्लीरोम। ठीक है, dermatogen आउटर मोस्ट histogen था, पेरिब्लेम मिडिल था और सबसे इनर मोस्ट था प्लीरोम। लेकिन ये histogen क्या है, देखो ध्यान से सुनो। According to Hanstein's theory, in root and shoot apex there are three meristematic regions which are which were called histogens. ठीक है, तो ये क्या है, histogen क्या है, मेरिस्टेमेटिक रीजन्स है। ओके, मेरिस्टेमेटिक जोन है। ठीक है, सबसे बाहर जो आउटर मोस्ट जो मेरिस्टेमेटिक रीजन है इसे हम क्या कहते हैं, dermatogen. मिडिल वाला जो मेरिस्टेमेटिक रीजन है इसे हम कहते हैं पेरिब्लेम, और इनर मोस्ट जो मेरिस्टेमेटिक रीजन है इसे हम कहते हैं प्लीरोम। तो histogen क्या है, these are meristematic regions. Okay, यानी कि यहाँ पे धराधर सेल डिवीजन होता है। ओके, मेरिस्टेमेटिक रीजन क्या है, मेरिस्टेम मेरिस्टेम में क्या होता है, सेल डिवीजन होता है, और प्लांट का क्या होता है, ग्रोथ होता है, राइट। चलो अब नेक्स्ट देखो, ये हमारा क्या एक शूट apical मेरिस्टेम है, shoot apex, root apical meristem, root apex पे रूट apical मेरिस्टेम। तो शूट apical मेरिस्टेम और रूट apical मेरिस्टेम है, ठीक है। तो रूट एंड शूट एपेक्स पे there are three meristematic regions which were called histogens according to according to whom, according to Hanstein, ठीक है। इन्होंने histogen theory दिया था, इसमें इन्होंने क्या कहा कि apical मेरिस्टेम जो है shoot apical meristem, root apical meristem दोनों के लिए ही दिया था, लेकिन ज्यादा वैलिड माना जाता है रूट के लिए। ओके, तो dermatogen outermost, periblem just below the dermatogen और प्लीरोम इनर मोस्ट histogen. नेक्स्ट देखो, dermatogen are composed of single layer, single layer के होते हैं। पेरिब्लेम जो होते हैं और प्लीरोम जो होते हैं ये मल्टी लेयर होते हैं। अभी मैं दिखाऊंगा अगले स्लाइड में पूरा ड्रॉ करके इन तीनों रीजन को, ये तीनों जो मेरिस्टेमेटिक रीजन है यानी कि ये तीनों histogen है, इन तीनों को दिखाऊंगा कि किस तरीके से प्रेजेंट होता है। ओके, तो देखो dermatogen जो है ये फॉर्म करता है epidermis, पेरिब्लेम फॉर्म cortex और plerome forms pericycle vascular bundle, pith medulla and pith rays, जो कि स्टेल के अंदर आते हैं। अब ये क्या है, ये स्टेटमेंट तुम्हें थोड़ा समझने में अभी दिक्कत हुआ होगा, तो इन तीनों स्टेटमेंट को हम अच्छे से समझे इसके लिए मुझे अगले स्लाइड की तरफ जाना होगा। तो चलो moving on to the next slide. अब इस स्लाइड को देखो, ये स्लाइड इंपॉर्टेंट है, ठीक है, अच्छे से सब कुछ ध्यान से सुनना। जब भी कोई लेक्चर में कोई इंपॉर्टेंट स्लाइड आता है तो मैं पहले ही मेंशन कर देता हूँ, तो जैसे मैं बोलूँ ये स्लाइड इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना, ठीक है। तो देखो, यहाँ पे एक शूट एपेक्स का मैंने डायग्राम बनाया है, ठीक है, और यहाँ पे रूट एपेक्स का मैंने एक डायग्राम बनाया। ये दोनों के दोनों क्या है, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन, लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन पता है ना, शूट को, ये जो शूट है हमारा, इसको इस तरीके से काटोगे और सामने से देखोगे तो कुछ ऐसा दिखाई देगा। इसी तरीके से रूट को ले लो, रूट को इस तरीके से काटो, ओके, और फिर सामने से देखोगे तो कैसा दिखाई देगा, कुछ इस तरीके का। तो रूट एपेक्स और शूट एपेक्स का मैंने लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन दिखाया। उसी तरीके से मैंने शूट एपेक्स और रूट एपेक्स का ट्रांसवर्स सेक्शन भी दिखाया। ट्रांसवर्स सेक्शन मतलब क्या, शूट एपेक्स को यहाँ से काट दो, ऐसे काटो, ऐसे बीच से काटो और ऊपर से देखो तो गोल दिखाई देगा। मतलब अभी तक तो तुमको आइडिया हो जाना चाहिए एल एस और टी एस सेक्शन जो है ये कैसे काम करता है, किस तरीके से दिखने में होता है, ठीक है। तो मैंने शूट एपेक्स और रूट एपेक्स दोनों का एक ही ट्रांसवर्स सेक्शन बनाया, ओके। काटोगे तो ऐसा ही नजर आएगा शूट और रूट दोनों भी, इसलिए मैंने एक ही एक ही बना दिया यहाँ पे। अब देखो according to Hanstein histogen theory हमारा जो शूट एपेक्स है और रूट एपेक्स है, ठीक है, histogen theory Hanstein ने शूट एपेक्स रूट एपेक्स दोनों के लिए दिया था, बट ज्यादा वैलिड है रूट एपेक्स के लिए, ठीक है। तो देखो शूट एपेक्स और रूट एपेक्स ये दोनों में हमें क्या दिखाई देंगे, मेरिस्टेमेटिक रीजन यानी कि हिस्टोजन। ये देखो हिस्टोजन मैंने यहाँ पे लेबल कर दिया। सबसे आउटर मोस्ट लेयर मैंने क्या कहा था, dermatogen है। उसके अंदर है मिडिल लेयर जो है पेरिब्लेम और सबसे इनरमोस्ट प्लीरोम। Dermatogen जो होता है ये सिंगल लेयर्ड होता है, पेरिब्लेम जो होता है मल्टी लेयर्ड होता है और प्लीरोम जो होता है ये भी मल्टी लेयर्ड होता है। अब इसी का ट्रांसवर्स सेक्शन देखोगे शूट एपेक्स का तो कुछ ऐसा दिखाई देगा, आउटर मोस्ट में dermatogen, मिडिल में पेरिब्लेम, इनर मोस्ट में प्लीरोम। शूट रूट एपेक्स का भी मैंने यहाँ पे बना दिया, देखो रूट एपेक्स में dermatogen सबसे बाहर वाला लेयर, फिर मिडिल में पेरिब्लेम और सबसे इनर मोस्ट प्लीरोम, यहाँ पे ई होगा, स्पेलिंग मिस्टेक, ओके। और रूट एपेक्स का भी तुम ट्रांसवर्स सेक्शन देखोगे तो ये ऐसा ही तुम्हें दिखाई देगा, सबसे बाहर dermatogen, ओके, और इनर मोस्ट लेयर तुम्हें प्लीरोम दिखाई देगा और मिडिल वाला जो होगा वो पेरिब्लेम दिखाई देगा, ओके। तो आई होप इतना तुम्हें अभी तक समझ में आया होगा। अब थोड़ा चीज़ों को और मसालेदार बनाते हैं। देखो यहाँ पे मैंने transverse section of dicot stem लिया, transverse section of dicot stem. अभी तक तुम्हें transverse section of dicot stem अच्छे से क्लियर हो जाना चाहिए, कितनी बार मैंने दिखा दिया transverse section of dicot stem. बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है ये, टीएस ऑफ डाइकॉट स्टेम तुम्हारे दिमाग में छप जाना चाहिए, बहुत बार आ चुका है अभी तक और बहुत बार आगे आएगा भी, ओके। तो चलो transverse section of dicot stem को लेबल करते हैं, okay. Transverse section of dicot stem क्या है, ऐसे डाइकॉट स्टेम को बीच से काटोगे और ऊपर से देखोगे तो कुछ ऐसा गोल जैसा नजर आएगा। सबसे आउटरमोस्ट लेयर है epidermis. Epidermis के ऊपर आपको क्या मिल जाएंगे, रूट हेयर मिल जाएंगे। रूट हेयर्स को ट्राइकॉम्स भी कहते हैं और epidermis के सरफेस पे आपको मिल जाएंगे बहुत सारे स्टोमेटा। मैंने ड्रॉ नहीं किया पर समझ जाना कि epidermis के सरफेस पे बहुत सारे स्टोमेटा होते हैं और रूट हेयर्स यानी कि ट्राइकॉम्स प्रेजेंट होते हैं।
epidermis से थोड़ा अंदर जाएंगे तो हमें दिख जाएगा हाइपोडर्मिस, और अंदर जाएंगे तो जनरल cortex दिख जाएगा, ठीक है, और अंदर जाओगे तो एंडोडर्मिस दिख जाएगा। फिर आगे बढ़ोगे और अंदर जाओगे तो पेरिसाइकिल नजर आएगा तुम्हें एंडोडर्मिस के अंदर, एंड देन वैस्कुलर बंडल्स दिख जाएंगे। वैस्कुलर बंडल्स, वैस्कुलर बंडल्स के बीच में प्रेजेंट होता है मेडुला रेस, जिसे पिथ रेस भी कहते हैं, और सबसे सेंटर में तुम्हें मिलेगा पिथ रीजन, जिसे मेडुला भी कहा जाता है। एक बार मैं इस डायग्राम को जूम कर देता हूँ, अच्छे से देख लो। आउटर मोस्ट epidermis, फिर हाइपोडर्मिस, जनरल cortex, एंडोडर्मिस, फिर पेरिसाइकल, वैस्कुलर बंडल, वैस्कुलर के बंडल के बीच में मेडुला रेस, जिसे पिथ रेस भी कहते हैं, और सबसे सेंटर में पिथ, जिसे मेडुला भी कहा जाता है। चलो अब यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, ये जो हमारा ट्रांसवर्स सेक्शन है डाइकॉट स्टेम का, इसे मैं तीन पार्ट में डिवाइड करने वाला हूँ। सबसे पहला पार्ट को हम कहेंगे epidermis, मैंने यहाँ वन लिखा है, epidermis सबसे पहला पार्ट। दूसरा पार्ट है हमारा cortex, ठीक है, cortex, cortex है नंबर सेकंड पार्ट। मैंने बोला था टीएस को तीन पार्ट में डिवाइड करूंगा, पहला epidermis, दूसरा cortex, cortex के अंदर आता है हाइपोडर्मिस, जनरल cortex और एंडोडर्मिस। तीसरा पार्ट है स्टील, ठीक है, जिसके अंदर आता है pericycle, vascular bundle, medulla rays जिसे पिथरेस भी कहते हैं, पिथ जिसे मेडुला भी कहते हैं। अब क्वेश्चन कैसे बनता है देखो, अगर मैं तुमसे पूछूं, ध्यान से सुनना, अगर मैं तुमसे पूछूं, क्वेश्चन आ रहा है कि outermost layer of dicot stem is, तुम लोग फटाक से बोल दोगे epidermis है, ये तो बहुत ईजी है, सबको पता है, outermost layer of dicot stem is epidermis. अब अगर मैं तुमसे पूछूं आउटर मोस्ट लेयर ऑफ cortex, तो इसका आंसर जाएगा हाइपोडर्मिस। cortex में देखोगे तो तीन ये आ रहा है हमारे, हाइपोडर्मिस वाला लेयर आ रहा है, तीन लेयर आ रहा है, हाइपोडर्मिस, जनरल cortex और एंडोडर्मिस आ रहा है। सबसे आउटर मोस्ट लेयर जो है हाइपोडर्मिस है cortex का। cortex का सबसे आउटर मोस्ट क्या है layer, outermost layer is hypodermis, और सबसे इनर मोस्ट एंडोडर्मिस। आ रहा है समझ में? चलो इस तरीके से स्टील में भी पूछ लेगा सबसे आउटर मोस्ट लेयर, तो तुम बोलोगे पेरिसाइकिल, सबसे इनर मोस्ट पिथ या मेड्यूला। ओके, इतना क्लियर है। अब ये epidermis, cortex और स्टील है, देखो histogen theory में क्यों पढ़ा रहा हूँ, ये बोलने के लिए कि ये जो epidermis, cortex और स्टील है, ये डेवलप होते हैं इन तीन हिस्टोजन से, ठीक है, इन तीन हिस्टोजन से। dermatogen जो है वो आगे जाके epidermis को डेवलप करता है, पेरिब्लेम जो है आगे जाके cortex को डेवलप करता है, जिसके अंदर आता है हाइपोडर्मिस, जनरल cortex और एंडोडर्मिस। प्लीरोम जो हमारा हिस्टोजन है वो आगे जाके स्टील को डेवलप करेगा, जिसके अंदर आएंगे pericycle, vascular bundles, medulla rays या जिसे पिथरेज कहते हैं, पिथ या जिसे मेडुला कहते हैं। ओके, अब एक चीज ध्यान से सुनना, नेक्स्ट स्लाइड में बढ़ रहा हूँ ये चीज समझाने के लिए, आगे हम लोग नेक्स्ट स्लाइड में। तो dermatogen क्या कर रहा है, फॉर्म्स epidermis. पेरिब्लेम क्या कर रहा है, फॉर्म्स cortex. प्लीरोम क्या फॉर्म कर रहा है, स्टील, और स्टील के अंदर आगे पेरिसाइकल, वैस्कुलर बंडल्स, पिथ जिसे मेडुला कहते हैं, पिथरेस जिसे मेडुला रेस भी कहते हैं। अब देखो ये जो हिस्टोन थ्योरी, histogen theory है, हिस्टोन बोल रहा हूँ, हिस्टोन तो अलग डीएनए में आ गया। Histogen theory जो है, histogen theory propose किया था किसने? Hanstein ने 1870 में for root and shoot apex दोनों के लिए, ठीक है। बट आगे जाके देखा गया कि यार शूट में dermatogen, पेरिब्लेम, प्लीरोम तो होता ही नहीं है, root में होता है dermatogen, पेरिब्लेम और प्लीरोम, ठीक है। तो याद रखना शूट में dermatogen, पेरिब्लेम और प्लीरोम नहीं होता, इसीलिए ये जो histogen theory है ये वैलिड थ्योरी है root apex organisation के लिए, क्योंकि root apex में प्रेजेंट होता है dermatogen, पेरिब्लेम और प्लीरोम, इसीलिए वैलिड है किसके लिए? Root apex के लिए वैलिड है histogen theory. शूट एपेक्स के लिए क्यों नहीं वैलिड है? क्योंकि शूट एपेक्स में दो लेयर प्रेजेंट होते हैं, ट्यूनिका एंड कॉर्पस, जिसके ऊपर ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी है, जो कि हम histogen theory के बाद पढ़ेंगे। Tunica corpus theory, corpus theory जो कि वैलिड है किसके लिए? शूट के लिए, क्योंकि शूट में प्रेजेंट है क्या? ट्यूनिका और कॉर्पस। Root में क्या प्रेजेंट है? Dermatogen, dermatogen, पेरिब्लेम और प्लीरोम। इसीलिए ये जो Hanstein द्वारा दिया गया histogen theory, जो कि root and shoot apex दोनों के लिए Hanstein ने दिया था, Hanstein को ये बात शायद पता ही नहीं थी कि शूट में तो dermatogen, पेरिब्लेम और प्लीरोम होता ही नहीं है, लेकिन Hanstein गलत नहीं था। Hanstein ने ये जो थ्योरी दिया था ये root के लिए बहुत ही ज़्यादा वैलिड है, क्योंकि root में मोनोकॉट ले लो, डाइकॉट ले लो, मोनोकॉट root, dicot root, दोनों में dermatogen, पेरिब्लेम और प्लीरोम, ये तीन हिस्टोजन यानी कि ये तीन मेरिस्टेमेटिक रीजन्स होते हैं। इसीलिए ये जो हमारा histogen theory है ये ज़्यादा वैलिड है किसके लिए? Root apex organisation के लिए। चलो moving on to the next slide. अब इस टेबल को ध्यान से देखो, इसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ, ठीक है। इस टेबल को समझने के लिए हमें डाइकॉट root और मोनोकॉट root का डायग्राम देखना होगा। तो ये डाइकॉट root apex है और यहाँ पे मोनोकॉट root apex है, दोनों का लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है, ओके। अब देखो डाइकॉट root, monocot root दोनों में क्या तीन हिस्टोजन प्रेजेंट है, कौन कौन से? Dermatogen, पेरिब्लेम और प्लीरोम। Dermatogen सबसे outermost histogen, okay, periblem middle और प्लीरोम इनरमोस्ट हिस्टोजन होता है। Dermatogen जो है ये epidermis को डेवलप करता है, पेरिब्लेम जो है ये cortex को डेवलप करता है और प्लीरोम जो है ये स्टील को डेवलप करता है। ऐसा अभी तक हमने पढ़ा है, ओके। अब देखो दोनों में आपको मोनोकॉट root, dicot root में root cap दिख जाएगा। Root cap क्या करता है? Root tip को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, ओके। जो हमारा मोनोकॉट root है या डाइकॉट root है, इसका जो एपेक्स है यानी कि टिप है, इसको प्रोटेक्शन कौन प्रोवाइड करेगा? Root cap.
नेक्स्ट थिंग, एक नोट है यहाँ पे, in dicot roots dermatogen forms root cap. देखो डाइकॉट रूट में dermatogen जो है ये सबसे आउटर मोस्ट लेयर है, ठीक है, और यही क्या करता है, फॉर्म करता है रूट कैप को। ये हमारा क्या है, dermatogen है। Dermatogen जो histogen है हमारा सबसे आउटर मोस्ट लेयर, ठीक है, डाइकॉट रूट में, ये क्या कर रहा है, रूट कैप को फॉर्म कर रहा है। नेक्स्ट, मोनोकॉट रूट में आपको एक और चौथा histogen दिखाई देगा जिसे कहते हैं कैलिप्ट्रोजन। मोनो डाइकॉट रूट में नंबर ऑफ histogens 3 होता है, कौन कौन सा, dermatogen, पेरिब्लेम, plerome. लेकिन मोनोकॉट रूट में आपको एक और एक्स्ट्रा चौथा histogen देखने को मिलता है जिसे कहते हैं कैलिप्ट्रोजन। तो मोनोकॉट रूट में नंबर ऑफ histogens 4 है, ठीक है। तो यहाँ पे एक नोट है, in monocot root dermatogen forms one more histogen known as calyptrogen. तो कैलिप्ट्रोजन को कौन फॉर्म कर रहा है, जो आउटरमोस्ट histogen है हमारे मोनोकॉट रूट का, इसको कौन फॉर्म कर रहा है, इसको फॉर्म कर रहा है dermatogen, ठीक है। देखोगे तुम ध्यान से तो डाइकॉट रूट का जो आउटर मोस्ट histogen है ये है dermatogen, राइट। लेकिन मोनोकॉट रूट में देखो आउटर मोस्ट histogen जिसको फॉर्म किया है dermatogen ने, वो है कैलिप्ट्रोजन। तो outermost histogen in dicot root is dermatogen और outermost histogen in monocot root is calyptrogen. Calyptrogen जो है ये आगे जाके फॉर्म करता है रूट कैप को। तो root cap is formed by dermatogen in dicot root. Dicot root में देखो ये जो रूट कैप है हमारा dermatogen फॉर्म कर रहा है, लेकिन मोनोकॉट में root cap is formed by calyptrogen. ये हमारा जो कैलिप्ट्रोजन है ये आउटर मोस्ट histogen है मोनोकॉट का, और मोनोकॉट में कैलिप्ट्रोजन जो है ये रूट कैप को फॉर्म कर रहा है। ओके, तो इतना तक तुम्हें समझ में आया होगा, ये टेबल अब क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पे देखो एक और एक्स्ट्रा स्ट्रक्चर तुम्हें दिख जाएगा जिसे कहते हैं क्विसेंट सेंटर। क्विसेंट सेंटर जो होता है देखो ये क्रिसेंट्रिक शेप का होता है, क्रिसेंट्रिक शेपेड होता है। इसका लोकेशन क्या है देखो कहाँ पे प्रेजेंट है हमारा ये dermatogen, डी लिखा हूं मैं, डी से समझ आना dermatogen. Dermatogen और कैलिप्ट्रोजन के बीच में होता है क्विसेंट सेंटर। कैसा शेप होता है, क्रिसेंट्रिक शेप। क्रिसेंट्रिक मतलब वो ईद का चांद होता है ना, कुछ ऐसा, ईद का चांद <laughs> वैसा एक क्रिसेंट्रिक शेपेड होता है ये क्विसेंट सेंटर, जो कि कहाँ पे लोकेटेड है, dermatogen और कैलिप्ट्रोजन के बीच में। ओके, ये तो अभी तक ये टेबल आई होप तुम्हें समझ में आ गया होगा, सब चीजें क्लियर हो गई होगी। अब यहाँ पे एक नया टर्म आया है क्विसेंट सेंटर, तो चलो इसके बारे में भी थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं कि ये क्विसेंट सेंटर क्या है, इसका फंक्शन क्या है। तो moving on to the next slide, चलो अब पढ़ते हैं क्विसेंट सेंटर के बारे में। ज़्यादा कुछ टफ नहीं है, बहुत आसान है। देखो पहला स्टेटमेंट है कि क्विसेंट सेंटर जो टर्म है ये कॉइन किया, कॉइन किया था किसने? क्लाउस ने। Term coined by Clowes and discovered in maize root apex. भुट्टा के रूट में, मक्का का जो रूट होता है उसमें डिस्कवर किया गया था क्विसेंट सेंटर को। Okay, a group of inactive और लेस एक्टिव सेल्स को हम कहते हैं क्विसेंट सेंटर। देखो less active cells, less active cells का एक और नाम है क्विसेंट सेल, ठीक है, जो सेल डिवीजन नहीं करते हैं, लेस एक्टिव सेल्स होते हैं। लेस एक्टिव सेल्स को हम क्या कहेंगे? क्विसेंट सेल्स। और क्विसेंट सेल के ग्रुप को जहाँ पे बहुत सारे क्विसेंट सेल प्रेजेंट है उसे हम कह देंगे क्विसेंट सेंटर। ओके, तो क्विसेंट सेंटर में क्या प्रेजेंट होता है? It is basically a group of inactive और लेस एक्टिव सेल्स। ओके, ये प्रेजेंट होते हैं between the dermatogen and calyptrogen of monocot root. मैंने अभी आपको पिछले स्लाइड में दिखाया था, मोनोकॉट रूट के अंदर ही आपको ये क्विसेंट सेंटर देखने को मिलेगा, डाइकॉट में क्विसेंट सेंटर नहीं होता, इसीलिए देखो यहाँ पे लिखा गया है ऑफ मोनोकॉट रूट। और मेज आपको पता है एग्जाम्पल ऑफ मोनोकॉट, मोनोकॉट है मेज, इसीलिए मेज के जो रूट है, रूट एपेक्स में सबसे पहली बार डिस्कवर किया गया था क्विसेंट सेंटर को। कहाँ पे प्रेजेंट था? Between dermatogen and calyptrogen. होता क्या है ये क्विसेंट सेंटर? यहाँ पे ग्रुप ऑफ इनएक्टिव और लेस एक्टिव सेल्स होते हैं, एक साथ बहुत सारे ग्रुप बना के बहुत सारे लेस एक्टिव सेल्स यानी कि क्विसेंट सेल प्रेजेंट होते हैं, उसी जगह को, उसी सेंटर को कह दिया जाता है क्विसेंट सेंटर। ओके, तो it is a group of inactive और लेस एक्टिव सेल्स। नेक्स्ट देखो, cell contains less amount of DNA RNA. अब देखो लेस एक्टिव सेल्स है, ठीक है, ज्यादा सेल डिवीजन नहीं करना है, लेस एक्टिव होते हैं, इसीलिए जो सेल होता है हमेशा लाइक सेल डिवीजन नहीं करते, लेस एक्टिव होते हैं ना, तो इसीलिए सेल में कम अमाउंट में डीएनए और आरएनए होता है। Cell contain less amount of DNA RNA. Light cytoplasm होता है, लाइट साइटोप्लाज्म या कि बहुत बहुत सारे वहाँ पे क्या वैक्यूल्स प्रेजेंट है, साइटोप्लाज्म में बहुत सारे वैक्यूल्स प्रेजेंट है, ज्यादा वैक्यूल्स प्रेजेंट है, इसीलिए जो साइटोप्लाज्म है वो लाइट साइटोप्लाज्म है। आपको ये बात पता होना चाहिए कि कम वैक्यूल प्रेजेंट है साइटोप्लाज्म में तो साइटोप्लाज्म सॉरी बहुत सारे आ, लिख देता हूँ यहाँ पे वैक्यूल्स हाई नंबर में प्रेजेंट है, बहुत सारे वैक्यूल्स, तो साइटोप्लाज्म कैसा होगा? लाइट होगा। और अगर साइटोप्लाज्म में बहुत सारे वैक्यूल्स एब्सेंट है, वैक्यूल्स एब्सेंट, वैक्यूल्स प्रेजेंट है तो साइटोप्लाज्म लाइट, वैक्यूल्स एब्सेंट है तो साइटोप्लाज्म कैसा होता है? डेंस होता है। तो ये बात आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो जो इनएक्टिव और लेस एक्टिव जो सेल्स है, यानी कि जो क्विसेंट सेल्स है हमारे, इनमें वैक्यूल्स प्रेजेंट होता है, इसीलिए साइटोप्लाज्म कैसा होता है इन सेल का? लाइट होता है। स्मॉल न्यूक्लियाई, छोटे छोटे न्यूक्लियाई होते हैं, ठीक है, स्मॉल न्यूक्लियाई। चलो नेक्स्ट देखो, quiescent centre is crescentic in shape. ये तो मैं बता ही दिया था तुम्हें, चांद की तरह होता है दिखने में, क्रीसेंट्रिक शेपेड होता है। ओके, अब फंक्शन की बात करते हैं। देखो फंक्शन की अगर हम बात करें तो देखो जो हमारा मोनोकॉट होता है, इन मोनोकॉट आपको पता है फाइब्रस रूट्स होते हैं और मोनोकॉट में ये क्विसेंट सेंटर देखने को मिलता है। तो ये जो फाइब्रस रूट्स होते हैं ना, इनका जो रूट कैप होता है, रूट कैप जो होता है रूट एपेक्स पे क्या होता है, कभी कभार डैमेज हो जाता है, ठीक है, डैमेज हो जाता है। अब रूट कैप डैमेज होता है तो उसके साथ साथ बहुत सारे मेरिस्टेम जो होते हैं, रूट रूट कैप क्या कर रहा है, रूट कैप के आजू बाजू बहुत सारे जो मेरिस्टेम होते हैं वो भी डैमेज हो जाते हैं। अब डैमेज हो गए तो दिक्कत है, मेरिस्टेम का डैमेज होना तो दिक्कत है। तब क्या होता है, ये जो क्विसेंट सेंटर में जो इनएक्टिव या लेस एक्टिव सेल्स थे ये क्या हो जाते हैं, एक्टिव हो जाते हैं and serves as a reserve for replenishment of damage cells of the meristem. और जो सेल्स मेरिस्टेम सेल्स जो डैमेज हो गए थे उनको क्या करते हैं, रिप्लेनिश करते हैं, रिपेयर करते हैं। ओके, तो क्विसेंट सेंटर में जो लेस एक्टिव सेल्स थे कब एक्टिव हो गए, जब आजू बाजू का जो मेरिस्टेम था, क्विसेंट सेंटर के आजू बाजू जो मेरिस्टेम थे वो डैमेज हो गया किसी कारण से, रूट कैप डैमेज होगा तो उसके साथ साथ मेरिस्टेम सेल्स भी कुछ कुछ डैमेज होंगे। तो जब मेरिस्टेम सेल डैमेज होंगे तो ये जो लेस एक्टिव सेल्स थे यानी कि क्विसेंट सेल्स थे क्विसेंट सेंटर के, ये एक्टिव हो जाते हैं और रिप्लेनिश करते हैं जो डैमेज सेल्स है, रिपेयर कर देते हैं, रिप्लेनिश करते हैं डैमेज मेरिस्टेम मेरिस्टेम सेल्स को। ओके, तो ये हमारा क्विसेंट सेंटर क्विसेंट सेंटर के बारे में थोड़ी सी बातें थी, ज़्यादा कुछ टफ है नहीं। ओके, तो यहाँ पे ये जो histogen theory वाला लेक्चर है ये होता है समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में हम ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी। देखो histogen theory ज़्यादा वैलिड था रूट एपेक्स के लिए, ठीक है, most valid for root apex. वैसी वैसी टॉनिक ट्यूनिका कॉर्पस थ्योरी जो है ये मोस्ट वैलिड है शूट एपेक्स के लिए, जिसके बारे में हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे। तो यहाँ पे लेक्चर होता है समाप्त। तो गाइज यहाँ पे लेक्चर खत्म होता है। आई होप तुम्हें लेक्चर समझ में आया होगा। समझ में आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, Neetology को सोशल मीडिया पे फॉलो करना, INSTAGRAM पे, FACEBOOK पे, TWITTER पे और TELEGRAM पे जो Neetology का चैनल इसे जाके ज्वाइन करो। यहाँ मैं नोट्स अपलोड करता हूँ तो तुम्हें यहाँ से नोट्स मिल जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो Neetology का चैनल इसको सब्सक्राइब करो। यहाँ पे तुम्हें चैनल का लोगो दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर प्रेस करना ताकि फ्यूचर में जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो तुम्हें नोटिफिकेशन मिले। और अगर तुम्हें Neetology के और भी वीडियोस देखने हैं तो यहाँ वॉच मोर के नीचे शो कर रहा होगा, उस पर क्लिक करो, Neetology के और भी वीडियोस देखो, अपने दोस्तों के बीच में शेयर करो। तो चलो नेक्स्ट लेक्चर मिलते हैं। Bye, thank you, take care.